Mutualism, Mutualism की बात करें तो ये प्लस और प्लस का एसोसिएशन, दो इंडिविजुअल, ये सब बता रहे हैं भाई, क्या मतलब आप लोगों को क्यों लग रहा है कि हम बिना बताए चले जाएँगे? ऐसा हुआ है क्या कभी? दो इंडिविजुअल एक साथ रहते हैं और एक दूसरे को बेनिफिट पहुंचाते हैं, दोनों को एक दूसरे से बेनिफिट मिलता है। Mutualism दो तरीके से होता है, मतलब both species are benefited, both species, species benefited from each other, benefited from each other. अब आइए देखिए जरा ध्यान से, ये दो तरीके का है। एक होता है Obligate Mutualism. बार बार हमने बताया है ऑब्लिगेट का मतलब होता है नॉन ऑप्शनल। ऑब्लिगेट का मतलब होता है नॉन ऑप्शनल। नॉन ऑप्शनल का मतलब कोई ऑप्शन नहीं अगर दोनों को अलग कर दिया जाए तो, मरने के सिवा, ठीक है, तू जरूरी है जिंदा रहने के लिए, ठीक है। अब आते हैं Obligate Mutualism के बाद एक है Facultative Mutualism. Facultative Mutualism का मतलब ऑप्शनल Mutualism, अगर दोनों को एक दूसरे से अलग भी कर दिया जाए, ठीक है, तनिक धीरज रखो, हाँ, तो भी ये जी लेंगे भाई, चलो ठीक है, मतलब कॉम्प्रोमाइज एक तरीके से। ओके डन है, ओके ध्यान से समझना। Obligate Mutualism का मतलब है कि ये भी तो प्लस प्लस है और ये भी प्लस प्लस है, ओके, लेकिन Facultative Mutualism also called as proto cooperation, proto cooperation, proto cooperation कहते हैं। यहाँ पे आप याद रखेंगे, यहाँ पे आप याद रखेंगे कि both species cannot survive without each other.
can not survive without each other. एकदम पक्के वाले हैं ये दोनों, और यहाँ है चलो भाई ठीक है जी लेंगे, कोई बात नहीं है, साथ रह रहे हैं तब तक हैं, नहीं है तो फिर ठीक है अब तेरे बिन जी लेंगे हम, कोई बात नहीं है। तो यहाँ पे आप देखेंगे both species can survive without each other if separated. Both species can survive without each other if separated. होना भी ऐसा चाहिए, है ना। किसको फेवर करते हैं, पहले वाले दूसरे को, ये बताओ। लेकिन वादा लोग ये वाला करते हैं, बाद में ऐसा बन जाते हैं। समझ रहे हो ना, लाइफ की सच्चाई तो यही है कि इनिशियल फेज में Obligate Mutualism वाला वादा करते हैं और बाद में बनना पड़ता है फैकल्टेटिव, मजबूरी है सबकी। ठीक है, तो आइए देखते हैं हम इसके एग्जाम्पल देख लेते हैं, ध्यान से समझना, सबके वन बाय वन एग्जाम्पल देखते हैं। एग्जाम्पल, पहला एग्जाम्पल इसका है लाइकेन। पहला एग्जाम्पल है लाइकेन। अब लाइकेन सिम्बायोटिक एसोसिएशन Mutualism है किसके बीच? Obligate Mutualism है। Obligate Mutualism, अच्छा फर्स्ट वाला, अब कभी कंफ्यूज नहीं होंगे। अच्छा लाइकेन जो है वो Obligate Mutualism है किसके बीच? एल्गी और फंजाई, एल्गी और फंजाई। दूसरा एग्जाम्पल है माइकोराइजा, ये सब आएगा माइकोराइजा वगैरह। माइकोराइजा क्या है? हायर नहीं, roots of higher plant and fungi के बीच एसोसिएशन है, ठीक। Roots of higher plant and fungi के बीच एसोसिएशन। एक बड़ी अच्छी, अ, लाइन मुझे याद आ रही है, वो अफसाना जिसे था, पता नहीं क्या, वो अफसाना जिसे पाना ना हो मुमकिन, उसे एक खूबसूरत मोड़ दे-, देकर छोड़ना अच्छा, है ना।
हाँ, वो अफसाना जिसे अंजाम तक लाना ना हो मुमकिन सा है कुछ, उसे एक खूबसूरत मोड़ देकर छोड़ना अच्छा। तो कुछ लोग तो Obligate Mutualism वाले हो जाते हैं, मोस्टली लोग Facultative Mutualism है, मतलब मोस्टली नहीं, मोस्टली लोग ऐसे वाले आज आजकल के लोग ये वाले हैं, पता है, कंपटीशन वाले हैं, एक दूसरे को बदनाम करना, हम उनको बदनाम करेंगे वो हमको बदनाम करेंगे, ठीक है। तो आजकल के लोग ये इस कैटेगरी में ज़्यादा हैं, क्योंकि एक्चुअल में चीज़ें जो हैं आज के जनरेशन की उसमें कंपटीशन वाले लोग ज़्यादा हैं, ठीक है। कंपटीशन दोनों का हार्म, तुम करो ठीक है, हम भी करेंगे इधर से, तुम करो नुकसान मेरा, हम भी करेंगे, तो ये वाली हालत है। देखो यहाँ पे स्वाति पाहुने किसी मोड़ पर किसी राह पर कहीं चल न देना, छोड़कर मेरे हम सब, मतलब सब यहाँ पे अब जो है ना, मुझे लगता है कि पूरा शायर ही बैठे हुए, इसीलिए हम ऐसे मुद्दे जो है कुरेदते नहीं हैं कि सबके दर्द बाहर आने शुरू हो जाए। ऐसे मुद्दे कुरेदने नहीं चाहिए, पढ़ाई पे आते हैं, ठीक, ध्यान दीजिए पढ़ने पे। Both species can survive without each other if separated. अच्छा, इसका हम देखते हैं, लाइकेन की बात करते हैं। लाइकेन में एल्गी और fungi, mycorrhiza association higher plant के रूट के साथ और फंजाई के साथ, ठीक है। तो इसमें हम लोग बात करते हैं और किसकी बात करते हैं, आपने नाम सुना है, हमने आपको बताया था कोल्पा मॉथ और ओफ्रिस, ये भी हम आपको पढ़ाएंगे, टेंशन मत लेना। Ophrys and Kolpa moth, Kolpa moth and Ophrys, ठीक है। इसके अलावा fig and fig tree and wasp, तो ये सब जो है ना, ठीक। अभिषेक देखो कह रहे हैं कि मैम थोड़ा फास्ट, हाँ। अब इसके बाद जानते हैं क्या है Facultative Mutualism की बात करें। अभी हम ये सब एग्जाम्पल बताएंगे, ओफ्रिस और कोल्पा माथ के बारे में भी बताएंगे। आपने नाम सुना होगा, ओफ्रिस एक प्लांट है ऑर्किड का, उसके बारे में बात कर, ठीक। अब हम आते हैं Facultative Mutualism के बारे में। Facultative Mutualism का एक बहुत अच्छा एग्जाम्पल है हर्मिट क्रैब और sea anemone. Hermit crab and sea anemone. और दूसरा क्या है, shark and sucker fish, shark and sucker fish. Sucker fish किसको कहते हैं जानते हैं? रिमोरा को, रिमोरा को कहा जाता है। अब देखो हर्मिट क्रैब और sea anemone एक दूसरे के साथ रहते हैं, लेकिन दोनों को अगर सेपरेट कर दिया जाए तो भी कोई फर्क नहीं है। इसी तरीके से शार्क के बैक पे सकर फिश पाई जाती है, रिमोरा, लेकिन अगर इनको जो है दोनों को सेपरेट कर दिया जाए तो शार्क को कोई फर्क नहीं पड़ता है, दोनों अलग भी सर्वाइव कर सकते हैं। ये दो बहुत इंपॉर्टेंट है, बहुत इंपॉर्टेंट है, वेरी वेरी आईएमपी। ये दोनों आपको एकदम अच्छे से समझना है। क्या बताया हमने? हर्मिट क्रैब और sea anemone. हर्मिट क्रैब को एडेम्सिया कहते हैं, एडेम्सिया नहीं, sea anemone को एडेम्सिया, सॉरी sea anemone को एडेम्सिया कहते हैं, sea anemone को एडेम्सिया कहते हैं, एडेम्सिया पैलिएट, एडेम्सिया पैलिएट। पहले एग्जाम्पल याद करना बहुत इंपॉर्टेंट है। अब आइए देखिए थोड़ा सा हम ये ओफ्रिस और कोल्फा मॉथ का एग्जाम्पल बताते हैं। ओफ्रिस एंड कोल्पा मॉथ का एग्जाम्पल बताते हैं फटाफट, बात एकदम नहीं है ना ma'am. Buffalo, buffalo and bird होगा ना? हाँ हाँ, बफेलो एंड बर्ड भी होगा, ठीक ठीक। इसके बारे में बात करते हैं। नेक्स्ट देखते हैं ओफ्रिस एंड कोल्पा मॉथ। ये एग्जाम्पल है स्यूडो कॉपुलेशन, स्यूडो कॉपुलेशन या सेक्सुअल डिसीट का। सेक्सुअल डिसीट, डिसीट का मतलब होता है धोखा, सेक्सुअल डिसीट। ध्यान से समझिए, स्यूडो कॉपुलेशन या सेक्सुअल हाँ डिसीट। रिमोरा, सकर फिश के बाद रिमोरा लिखा है, R E M O R A, remora, ठीक। सेक्सुअल डिसीट जानते हैं जो ओफ्रिस है ये it is a species of Mediterranean orchid, Mediterranean orchid, Mediterranean orchid. ये आर्किड की एक स्पीसीज है। आर्किड जो होता है आर्किड की एक स्पीसीज है, ठीक। और कोल्पा मॉथ, या कहीं कहीं इसको, अ, जो है मॉथ बस जनरली लिखा रहता है, कोल्पा मॉथ क्या कहते हैं इसको? हाँ, कोल्पा माथ का साइंटिफिक नेम तो कुछ था ऐसे, कुछ कोई आरियस करके था ना, इसमें मेल, मेल वास्प भी लिखा रहता है, वास्प या मॉथ लिखा रहता है, ठीक ठीक है। अब देखना जरा ध्यान से, इसमें होता है क्या, इसमें क्या होता है। अच्छा सॉरी, हम, हम यहाँ पे ये गलती हो गई हमसे भाई, सॉरी, शार्क एंड शकरफिश यहाँ नहीं आएगा, वो कमेंसलिज्म का एग्जाम। अब आप लोग थोड़ा सा बोलना बंद करिए, मुझे पढ़ाने दीजिए, ये कट कर दीजिए। शार्क एंड सकरफिश कमेंसलिज्म का एग्जाम्पल, इसको कट कर दीजिए, थोड़ा सा बोलना बंद कर दीजिए, हम कमेंट अभी नहीं देख पाएंगे। अब जानते हैं क्या होता है, ध्यान से समझना। ये जो आर्किड है ना, मान लो ये आर्किड है और आर्किड में ये एक तरीके से, ये मान लो इसकी ओवरी है, प्लीज बी अटेंटिव, ये इसकी ओवरी है, ये इसके स्टेमन है, ठीक है, ये इसके स्टेमन है, और इसका जो पेटल है, इसका जो पेटल है, इसको समझाते हैं। देखो ये इसका जो पेटल है, पेटल, और इसका सेपल है, ये तो आप सबको पता है, सेपल, पेटल और एंड्रीसियम, गाइनेसियम। इसके जो पेटल पे जो मार्किंग पैटर्न होता है, इसके पेटल पे जो मार्किंग पैटर्न है और इसके पेटल का जो कलर है, इसके पेटल का जो कलर है और इसका जो मार्किंग पैटर्न है, पेटल लिख रहे हैं, पेटल का जो कलर है, कलर और मार्किंग, ये हम लिख रहे हैं ओफ्रिस, ओफ्रिस प्लांट की बात कर रहे हैं। इसका जो पेटल का कलर है और मार्किंग पैटर्न है, ये किसके जैसा है, ये सिमिलर टू फीमेल वास्प या similar to female moth, similar to female wasp या मॉथ। अब मेल इसको फीमेल, अब मेल वास्प आता है और इसको फीमेल समझ बैठता है, ठीक है। ये मेल वास्प आता है, इसको फीमेल समझ के इसके साथ कपुलेशन करने की कोशिश, सेक्सुअल कपुलेशन करने की कोशिश कर। और होता क्या है भाई, जब मेल आके यहाँ पे सिट डाउन करता है, जब मेल आके यहाँ पे सिट डाउन करता है तो उसके बाद क्या होता है, मान लो कि ये मेल आके यहाँ पे बैठा, इसको कपुलेट करने की कोशिश किया और कहीं ना कहीं इसके पॉलन ग्रेन इस पे झड़ जाते हैं, ठीक, इस प्लांट के पॉलन ग्रेन इसकी बॉडी पे आके चिपक जाते हैं। अब ये फिर ये मेल यहाँ से उड़ा और दूसरे अदर प्लांट पे गया और अदर प्लांट पे जाएगा और इसी सेम स्पीसीज के वहां भी इसको मान के चलेगा कि भैया ये फीमेल है, और वहां जाके बैठेगा तो वहां पे पॉलिनेशन कर देगा। क्या कर देगा, पॉलिनेशन हो जाएगा। यहां से पॉलन ग्रेन उस प्लांट के ओवरी पे जाके यहाँ पे।
स्प्रे हो जाएंगे एक तरीके से। तो अब क्या है कि अगर ये एक तरीके का म्यूचुअल एसोसिएशन है, म्यूचुअल और Obligate Mutualism है। Obligate Mutualism का मतलब ये है कि इस ओफ्रिस प्लांट का, इस ओफ्रिस प्लांट का कोई दूसरा नो अदर पॉलिनेटर, कोई अदर पॉलिनेटर नहीं है, यही इसका पॉलिनेटर है, no other pollinator rather than या एक्सेप्ट मेल वास्प। इस मेल वास्प के अलावा इसका कोई पॉलिनेटर नहीं है। और मेल वास्प भी यहाँ से क्या लेता है, मेल वास्प भी यहाँ से एक तरीके से कहते हैं यहीं से पॉली, अ, जो है अपना नरिशमेंट लेता है, इसी को फीड करता है इसी प्लांट पे। अगर मान लो, मेरी बात को समझ रहे हो ना, इसको हम लोग स्यूडो कपुलेशन या सेक्सुअल डिसीट कहते हैं। सेक्सुअल डिसीट का मतलब सेक्सुअल धोखा है एक तरीके से, एक्चुअल में कपुलेशन नहीं होता है, स्यूडो फॉल्स, स्यूडो मतलब फॉल्स कपुलेशन होता है। क्या होता है? फॉल्स कपुलेशन। तो ये सभी को समझ में आ गया, ओफ्रिस और कोल्पा माथ, ठीक है, मेल वास्प जिसको कोल्पा आरियस के नाम से भी जानते हैं, स्पीसीज ऑफ मेडिटेरियन आर्किड है। और इसका जो पॉलिनेटर है, इसका जो पेटल है, उसका कलर और मार्किंग फीमेल बी के जैसा होता है। मेल इसको फीमेल समझ के इसके ऊपर आता है और यहाँ पे स्यूडो कपुलेशन करने की कोशिश करता है, लेकिन कपुलेशन तो नहीं हो पाता, लेकिन यहाँ से पॉलन ग्रेन उसकी बॉडी पे लग जाते हैं और फिर जब वो दूसरे प्लांट पे फिर उसको फीमेल समझ के जाता है तो उसकी बॉडी से पॉलन ग्रेन स्टिग्मा पे झड़ जाते हैं और वहां पे पॉलिनेशन हो जाता है। डन है यहाँ तक? जल्दी से बताइए, किसी को कोई दिक्कत नहीं ना? तो ये है आपका स्यूडो कपुलेशन। अब हम अगला आते हैं, अगला आते हैं कमेंसलिज्म के बारे में बात करते हैं सेकंड। तो आपको बहुत अच्छे से समझ में आ गया होगा ये दो प्रोसेस, पहली प्रोसेस क्या है Obligate Mutualism और दूसरी प्रोसेस क्या है Facultative Mutualism.